नमस्ते किसान भाइयों, मैं प्रशांत आपका स्वागत करता हूं किसानों का अपना चैनल e farming India में।
किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे ऐसी एक कैटफिश के बारे में जिसको सरकार ने बैन किया हुआ है। वो मछली को क्यों बैन किया हुआ है और ये मानव जाति के लिए कितना खतरा हो सकता है, पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए।
सब्सक्राइब कीजिए किसानों का अपना चैनल e farming India को और पास वाले बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
किसान भाइयों, भारत में इस मछली को पालने में बैन लगाया गया है। न केवल इस मछली को पालने में बैन है, बल्कि इसको बाजार में बेचने में भी बैन है। चलिए जानते हैं इस मछली पर क्यों बैन लगाया गया है। इस मछली का नाम है hybrid mangur. इसको आप thai mangur के नाम में भी जानते होंगे। मूलतः ये थाईलैंड के एक हाइब्रिड और यूं कहे तो संकर मछली है, जिसको वैज्ञानिकों के द्वारा बनाया गया है। इसकी प्रजनन और आकार में जल्दी बढ़ने की क्षमता बहुत अधिक है, लेकिन ये मछली पूरे दुनिया में खतरा बन चुकी है। सभी देशों में इस मछली पर बैन लगाया गया है। जहां भी ये मछली पाले जा रहे हैं, वहीं इनको मारकर जमीन पर गाढ़ा जा रहा है। दुनिया भर के वैज्ञानिकों के मुताबिक पूरी दुनिया के लिए ये मछली एक आतंक है, इसलिए जितना जल्दी हो सके इस हाइब्रिड मछली को नष्ट किया जाना चाहिए। बता दें कि देसी मागुर मछली देखने में मड्डी ब्राउन और आकार में छोटी होती है, वहीं hybrid mangur आकार में बड़ी होती है और देखने में काली रंग की होती है। जहां देसी मागुर अमूमन अढ़ाई सौ ग्राम की मिलती है, वहीं विदेशी मागुर बाजार में दो से दस किलो तक मिलती है। ये मछली पूर्णतः मांसाहारी है, जिसके कारण ये hybrid mangur तालाब में सभी प्रकार की देसी मछली और वनस्पतियों को भी खा जाती है। इस hybrid mangur मछली को इंसान के मांस से भी कोई ऐतराज नहीं है। ये hybrid mangur मछली इंसानों और पर्यावरण के लिए एक गंभीर खतरा है। कुछ किसान इस मांगुर को आकार में बड़ा करने के लिए सड़ा गला मांस तालाब में डालते हैं, जिससे जल प्रदूषित होता है। इस thai mangur में हेवी मेटल भी पाया जाता है। यही वजह है कि इसको खाने में हृदय रोग, डायबिटीज के अलावा कैंसर जैसे गंभीर रोग होने की खतरा बना रहता है। विदेशी मांगुर भारत की बायोडाइवर्सिटी को खतरा पहुंचा रहा है। मत्स्य वैज्ञानिकों के अनुसार यदि इस मछली को नियंत्रण में और बैन नहीं किया गया तो पानी की कुछ पौधे और जीव इस धरती से पूर्णतः विलुप्त हो जाएंगे। इसलिए NGT यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल बायोडाइवर्सिटी में पड़ने वाले नकारात्मक को गंभीरता दिखाते हुए विदेशी मांगुर मछली को तुरंत नष्ट करने की आदेश दिया है। NGT ने कहा है कि सभी तालाब अथवा नदियों में इस thai mangur मछली को पालने की इजाज़त नहीं दिया जाएगी। आपको बता दें कि देसी मांगुर को पालने में कोई प्रतिबंधता नहीं है, क्योंकि ये भारत की बायोडाइवर्सिटी और इकोसिस्टम का हिस्सा है।
इसलिए देसी मांगुर को पालन किया जा सकता है। लेकिन ये hybrid mangur मछली जितना खतरनाक हमारी इकोसिस्टम के लिए है, उतना ही खतरा हमारा स्वास्थ्य के लिए है, क्योंकि ऐसा ना होता तो आज ये मछली पूरे विश्व में प्रतिबंधित ना।
किसान भाइयों, आशा करते हैं आज के वीडियो में आपको कुछ नए चीज़ जानने को मिला होगा। हम लोग आगे भी ऐसे ही नए नए टॉपिक पर वीडियो लाते रहेंगे। अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए नमस्ते, जय जवान जय किसान।